हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है बहुत ही delicious malai kofta. Without any further delay let's start making this creamy delight. सबसे पहले हम एक बाउल में दो कप ग्रेटेड पनीर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे टू बॉयल्ड मैश हुए potatoes, one chopped green chilli, half teaspoon salt, one four teaspoon jeera powder, one four teaspoon red chilli powder, two tablespoon maida. मैदा हम इसलिए डालती हैं क्योंकि इससे बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, दूसरा सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो जाता है। अब हम सारे मटेरियल को अच्छे से मिक्स करेंगे और आटे की तरह गूंध लेंगे। मैदा डालना बहुत ज़रूरी है, इससे ही बाइंडिंग होनी है। अगर आप मैदा कम डालोगे तो कोफ्ते बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और टूट जाएंगे। यहाँ पर मैं थोड़े से काजू और किशमिश भी ऐड कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये हमारा कोफ्ते का मिक्सचर रेडी है। बॉल्स बनाने से पहले हाथों को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लें। अब हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे बिल्कुल हल्के हाथों से। ये देखिए, इसी तरह से हम बाकी सारी बॉल्स बना लेंगे। ये ध्यान ज़रूर रखना कि आपकी बॉल्स में कोई भी क्रैक ना हो, आपकी बॉल्स का टेक्सचर स्मूथ होना चाहिए। अब हम एक एक करके सारे बॉल्स को फ्राई करेंगे। फ्लेम हमारा मीडियम होना चाहिए। ये देखिए, हमारे कोफ्तों का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। हमारे कोफ्ते बनकर रेडी हैं। अब हम इसके लिए ग्रेवी बनाएंगे। सबसे पहले हम सारे खड़े मसाले ड्राई रोस्ट कर लेंगे। One teaspoon cumin seeds, one teaspoon dry coriander seeds, थोड़ी सी दालचीनी, लौंग और काली मिर्च डालेंगे। इसे हल्का सा दो से तीन मिनट तक रोस्ट करेंगे। जब आपको लगे कि इसकी खुशबू आने लगी है तो गैस का फ्लेम बंद कर दें। फिर हम इन सारे मसालों को ग्राइंड कर लेंगे और एक कढ़ाई में वन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। अब हम लंबे कटे हुए प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं।
इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। तीन से चार कटे हुए टमाटर डालेंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे। ये ध्यान रखना है इस मटेरियल को ओवर कुक नहीं करना। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएं तो गैस का फ्लेम बंद कर दें। लास्ट में हम इसमें थोड़े से काजू भी ऐड करेंगे। ये हमारा मटेरियल रेडी है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जो हमने ग्रेवी के लिए तड़का तैयार किया था वो ठंडा हो चुका है। अब इसे ग्राइंड करेंगे। कढ़ाई में हम एक टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा बटर डालेंगे। बटर मेल्ट होने पर जो हमने पेस्ट बनाई थी वो डालेंगे। अब इसमें सारे मसाले डालेंगे। वन टीस्पून हल्दी, half teaspoon red chilli powder, salt as per taste. Starting में हमने सूखा मसाला बनाया था वो एक चम्मच डालेंगे। मिक्स करके इसको दो से तीन मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। आधा कप के करीब पानी डालेंगे। मलाई कोफ्ते की ग्रेवी ज़्यादा थिक नहीं होती, इसलिए थोड़ा सा पानी तो डलेगा ही। पाँच सात मिनट के लिए प्लेट से ढककर इसको पकाएंगे। आधा कप जितनी मलाई डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। मलाई की जगह आप फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डालेंगे। ये हमारी मलाई कोफ्ते की डिलीशियस ग्रेवी बनकर रेडी है। एक बात और मैं बताना चाहूँगी, जब भी आप कोफ्ते सर्व करें तब ही आप ग्रेवी इसमें डालें। ये देखिए कुछ इस तरह से इसको सर्व करेंगे। Thanks for watching my video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।